हलो दोस्तों स्वागए था आप सभी का आपके बने चैनल बैंकिंग करें पर मिले नाम मुमे से यादो है दोस्तों SBA Junior Associate Notification को लेकर के आप सभी के लिए एक चोटा सा information है ये वीडियो जो है अपने SBA Junior Associate 2021 BC Online Club Group है वहाँ भी जाएगा क्योंकि वहाँ भी बहुत सारे केंडियो जो है पूछ रहा थे कि सर नोडिविकेशन कब तक आएगा आप सभी को इस वीडियो में SBA Junior Associate का नोडिविकेशन जो है कब आएगा इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ और आपको कुछ important point बताने वाला हूँ जिसको आपको follow करना है और उसके अनसार से preparation करना है प्री जो है 100% निकलेगा तो आप सभी लोग इस वीडियो को like कर दिजे और आप अपने चैनल banking career पर पहली बार विजट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे आप सभी को definitely यहां से मदद मिलेगा और दोस्तो आप SBA Junior Associate BC Online Club Group नहीं जोइन के हैं तो जाकर कर जोइन कर लिजे वहाँ पर आपको proper advice किया जाएगा कैसे preparation करना है तो आप सभी के लिए काफी important है description में लिंक दिया हूँ उसको जाकर कर आप जोइन कर सकते हैं आप dedicated candidate हैं तो ही जाकर कि आप जोइन कीजिए दोस्तो जैसे कि SBA Junior Associate 2021 notification को लेकर कि आप में से बहुत सरे candidate जो है पूछ रहे हैं कि सर notification कब तक आएगा इसको लेकर कि बहुत सरे candidate भी जो है confused है कि notification आएगा कि नहीं आएगा दोस्तो notification जो है March 20 के बाद और April के first week में जो है notification आएगा chances है कि notification जो है अपना first waiting list आने वाला है उसी के आसपस में जो है एक दो दिन पहले या एक दो दिन बाद में जो है अपना notification आजाए तो उसके आसपस में जो है notification आजाएगा और नहीं आएगा तो आपको April के first week में desperately जो है notification आएगा और अपना pre का exam आप सभी को मैंने पहले भी बता चुका हूँ कि अपना pre का exam मई और जूर में होने वाला है और यह fix है होगा इसमें कोई भी doubt नहीं है तो दोस्तो आप में से जितने सारे candidates जो है notification को लेकर के wait कर रहे है यह हमेशा आप लोग पुछते रहे हैं कि sir notification कब आएगा तो आप लोग जो है notification को लेकर के आप लोग चिंता मत कीजिए अभी जो है अभी से preparation start कर दीजिए और उसके लिए जो है क्या कीजिए यह आप में से जतने सारे अपने group के member हैं आप सफी के लिए applicable है आप लोग जो है previous year का paper पर जो है Korean publication के या अर्यांत का जो है book आता है उसको आपको ले लीजिए आपके नजिए कि जो है book store पर मिल जाएगा नहीं तो आप Amazon पर order कर दीजिएगा वहां से जो है उस book को मंगा लीजिए और उसमें जो है जितने सारे आपको टेस्ट दिया है उसको आप टेस्ट को करि आपको आगे बढ़ना है जैसे आपने reading का पेपर उठाया तो पूरा आपको reading का सभी question solve करना है जो आपसे नहीं बन रहा है उसको कोसिस किजे बनाने के लिए और नहीं बन रहा है तो आप उसमें solution देखिए और उसको पूरा आच्छे से बना लीजिए ऐसे आपको 10-15 दिन आपका target होना चाहिए believe me guy जगर आप इस book को ले करके और आप अच्छे से जो है सभी mock को लगा लेते हो तो आपका 100% जो है कोई भी pre हो आपको 100% निकलेगा आप इस पे clerk हो इस पे PO हो या किसी भी pre की बात करें तो आपका 100% जो है pre निकलेगा और आपका score भी अच्छा होग और आपका speed भी बढ़ जाएगा तो आप लोग जो है एही किजे आप लोग बुक मंगा लीजे और उसमें जो है 10 से 15 दिन का आप target रखे उसमें जितना सारा mock दे है उसको आप लोग कर लीजे और उसके बाद हम लोग plan बनाएंगे कैसे आपको mock solve करने है कैसे बाकी आगे का त्यारी करना है लेकिन अभी जो है यह आप लोग जरूर कीजे तो आप लोग जो है इसको जरूर करेंगे और अभी से यूनियर असोसियेट के लिए प्रिपेशन स्टार्ट कर देंगे और आप mock देना चाहते हैं तो ग्रेड़ब का green card test जो है mock आपको suggest किया हूँ तो आप कोई doubt है तो मुझे comment करके जरूर बताइए thank you for watching banking career God bless you all